नमस्कार दोस्तों, मैं Satyendra Sir स्वागत करता हूं आप सभी को हमारे चैनल Satyendra Guru Ji पे। दोस्तों आज के इस Video में हम लोग reasoning के 10 बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में बात करेंगे, इसीलिए आप लोग Video के अंत तक बने रहिए। और इस Video में किस प्रकार के प्रश्न होगा, जैसे कि देख रहे हैं यहाँ पर है संबंधित संख्या का चयन करना, जैसे कि 35 का संबंध जो है मेरे भाई 21 से है, ठीक उसी प्रकार 40 का संबंध 24 से है, ठीक उसी प्रकार प्रश्नवाचक चिन्ह का संबंध 36 से कैसे होगा, इसके लिए चार ऑप्शन दिया गया है, इसी में से किसी को सेलेक्ट करना होगा। और SSC CGL online परीक्षा 1 दिसंबर 2022 के सेकेंड शिफ्ट थर्ड शिफ्ट में प्रश्न पूछा हुआ प्रश्न है। और प्रश्न है नीचे दिए गए वर्ण श्रृंखला को पूरा करना है। यहाँ पर देख रहे हैं आप लोग, यहाँ पर वर्ण का श्रृंखला जो खाली खाली जगह दिख रहा है इसकी जगह पर फिल करना होता है। इसके लिए चार ऑप्शन दी गई है, इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा, ठीक है। और मेरे भाई ये पार्ट नंबर हमारा 14 है, अगर इससे पहले का Video आप लोगों ने नहीं देखा है तो मेरे भाई आप लोग Satyendra Guru Ji के वीडियो सेक्शन में जाकर वहाँ से आप लोग Video को देख सकते हैं, ठीक है। और देखिए मेरे भाई, मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग अंत तक जरूर बने रहिएगा। चलिए इनमें से आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, जैसे कि CTET हो गया, अग्निवीर हो गया, SSC CGL हो गया, CHSL हो गया, CPO हो गया, MTS हो गया, स्टेट एग्जाम्स हो गया, GISF हो गया, DRDO, SSC GD, SSB, CRPF, CISF, SSC stenographer, ITBP, bank, railway, NTPC, group D, RPF, police, दरोगा, NAVY और GD इन ETC। इनमें से आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं उन सभी एग्जाम के लिए ये Video काफ़ी इम्पोर्टेंट Video है, उनको मध्य मद्देनजर रख के बनाया गया है, ठीक है। तो मैं आपको बताता हूँ एक नंबर प्रश्न की। तो आप यहाँ पे पहला प्रश्न देखेंगे। पहला प्रश्न है, एक व्यक्ति पश्चिम की ओर चलना शुरू करता है और 15 मीटर दूरी तय की, यानी कि डायरेक्शन का ये प्रश्न है। देखो तो यहाँ पर सबसे पहले डायरेक्शन आपको समझाना होगा। यहाँ पर डायरेक्शन सबसे पहले मेरे दोस्त, जब पेपर पे हम डायरेक्शन बनाते हैं तो ऊपर में हम बनाते हैं क्या, तो उत्तर बनाते हैं, नीचे में दक्षिण बनाते हैं और दाहिने साइड में हम पूर्व बनाते हैं और बाएं साइड में क्या होता है, तो पश्चिम होता है भाई। अब यहाँ पे प्रश्न बोलता है, एक व्यक्ति पश्चिम की ओर चलना शुरू किया और 15 मीटर चलना, ओहो पश्चिम हमारा बायां होता है, तो पश्चिम की तरफ चलना शुरू किया और कितना चला, तो 15 मीटर चला, ठीक है।
तय की। फिर वह दाएं मुड़कर दस मीटर चला। इसके बाद में वो दाएं, इसका जब पश्चिम की ओर कोई व्यक्ति जा रहा हो तो उसका दायां ऊपर होता है, यानी कि दाएं की तरफ मुड़ता है और कितना चलता है, दस मीटर चलता है, ठीक है। उसके बाद दाएं मुड़कर पाँच मीटर चलता है, यानी कि जब कोई व्यक्ति ऊपर जा रहा हो तो उसका दायां इस साइड में होता है, कितना चलता है तो पाँच मीटर चलता है, ठीक है। फिर से बोल रहा है अंत में वह बाएं मुड़कर पंद्रह मीटर चलता है, यानी कि अंत में वह बाएं मुड़कर, जब कोई व्यक्ति पूर्व दिशा में जा रहा है तो उसका बायां ऊपर होता है, कितना चला है ऊपर जाने के बाद वो चल रहा है पंद्रह मीटर। तो हमसे पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है, तो ध्यान से देखेंगे, पंद्रह मीटर चला। अब उस व्यक्ति का मुंह किस दिशा में है, तो मेरे भाई जब कोई व्यक्ति ऊपर की ओर जा रहा होता है तो उसका जो मुंह होता है वो उत्तर दिशा में होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा इस प्रश्न का। फिर से समझाता हूँ, देखो एक व्यक्ति पश्चिम की ओर चलना शुरू किया और पंद्रह मीटर की दूरी थे, एक व्यक्ति जो है पश्चिम की ओर चलना शुरू किया यहाँ पर और पंद्रह मीटर की दूरी तय की, ठीक है। फिर वह दाएं मुड़कर दस मीटर चला, यानी कि दाएं इसकी ऊपर होगा ना तो ऊपर चला दस मीटर। उसके बाद वह फिर से दाएं मुड़कर पाँच मीटर, यानी कि दाएं मुड़ा इधर और पाँच मीटर चला, ठीक है। अंत में वह बाएं मुड़कर पंद्रह, यानी कि अंतिम में वह बेचारा ऊपर यानी कि बाएं तरफ मुड़ा और पंद्रह मीटर चला। अब बोल रहा है अब उस व्यक्ति का मुंह किस दिशा में है, तो इसका मतलब है उस व्यक्ति जो ऊपर की ओर चल रहा है तो उसका दिशा जो होगी वो क्या होगी बेटा, उत्तर, यानी कि उत्तर दिशा। इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन ए सही हो जाएगा। तो आप लोग तरीका को समझिए, साफ साफ प्रश्न लिखा हुआ था, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं दो नंबर प्रश्न की तरफ। दो नंबर प्रश्न कहता है यदि ए का अर्थ है प्लस, बी का अर्थ है माइनस, सी का अर्थ है गुना और डी का अर्थ है भाग, तो दिए गए व्यंजक का मान बताना है। ओहो देखो बेटा, यहाँ पर ए का जो अर्थ है ना, यानी कि ए के जगह पर क्या करना है तो प्लस लेना है, जबकि बी के जगह पर क्या लेना है तो माइनस लेना है, सी के जगह पर क्या लेना है तो गुना लेना है, और डी के जगह पर लेना है क्या बेटा तो भाग लेना है। और इन सभी सिंबल का प्रयोग करके हमको इस प्रश्न को हल करना है। तो ये प्रश्न क्या कहता है, बीस है उसके बाद में है बी, तो बी के जगह पर हम लिखेंगे माइनस कितना तो तीस है, उसके बाद में है तो ए के जगह पर हम लिखेंगे प्लस कितना हो जाएगा पंद्रह, उसके बाद में है सी, उसके बाद सी है तो सी के जगह पे गुना रहेगा, उसके बाद है बीस, और जो उसके बाद में है डी, डी के जगह पर क्या रहेगा तो मेरे भाई भाग का भागा रहेगा, उसके बाद हो जाएगा पाँच। और मेरे दोस्त इस प्रश्न को हम सॉल्व कर लेंगे, मेरा आंसर निकल के आ जाता है। तो इसमें सबसे पहले हम भाग का क्रिया करते हैं, ठीक है। तो यानी कि ई हो जाएगा बीस माइनस कितना तो तीस, बीस माइनस तीस ऐसे ही ठीक है। अब देखो बेटा यहाँ पर पंद्रह, ठीक है, ऐसे ही ठीक है, गुना इस जब भागा देंगे, बीस को पाँच से भागा देंगे तो कितना होगा चार। अब मेरे दोस्त देखो यहाँ पर बीस हो जाएगा, बीच में माइनस तीस और बीच में प्लस है तो प्लस रहेगा, पंद्रह चौका कितना हो जाएगा तो साठ हो जाएगा। और मेरे भाई यहाँ से हम अब देखेंगे कि कैसे Solve करेंगे। तो सबसे पहले आपको बता दूं मेरे भाई, यहाँ पर प्लस का सिंबल, प्लस का क्रिया अब होगा तो यहाँ पर साठ और बीस कितना हो जाएगा अस्सी हो जाएगा। साठ और बीस कितना तो अस्सी हो जाएगा। इसमें से हमको घटाना होगा कितना तो तीस। अस्सी में से तीस को जब हम घटाएंगे तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा पचास, यानी पचास ऑप्शन नंबर सी में ही दे रखा है। तो मेरे दोस्त इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। आप प्रश्न को रटिए नहीं, समझते चलिए, बिल्कुल आसान सा तरीका है, ठीक है। तो अब हम बढ़ते हैं तीन नंबर प्रश्न की तरफ। तीन नंबर प्रश्न कहता है नीचे दिए गए वर्ण श्रृंखला को पूरा करना है, यानी कि नीचे जो दी गई है वर्ण श्रृंखला इसको हमको करना है पूरा, ठीक है। तो देखो मेरे भाई ये बात को आप लोग समझिए, जैसे कि यहाँ पर लेटर लिखा हो, जैसे एल है, सॉरी उस आई है, उसके बाद खाली स्थान है, सी है, एच है। जब भी इस प्रकार के प्रश्न होता है तो उसको कैसे Solve करते हैं हम आपको कल बता दिए हैं। इसको Solve करते हैं बेटा, जानते हो कैसे? यहाँ पर हम करते हैं क्या कि सबसे पहले का मेथड जो होता है इसका कोई फार्मूला डायरेक्ट नहीं होता है कि हम डायरेक्ट बता दें आप आंसर ला सकते हैं, बिल्कुल नहीं होता है मेरे दोस्त। इस प्रश्न में हम करते क्या है, एक आपको अप्रोच बताते हैं कि ग्रुपिंग मेथड से इसको Solve किया जाता है। ग्रुपिंग मेथड में हम सबसे पहले करते हैं क्या, इसको काउंट कर लेते हैं कि इसमें लेटर कितना है। तो देखो काउंट करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस। ओहो, यानी कि इसमें कितना लेटर है टोटल? तो मेरे दोस्त इसमें टोटल लेटर है पच्चीस, ठीक है। जब पच्चीस लेटर है तो मेरे दोस्त यहाँ पर पाँच पाँच का तुम ग्रुप बना दो, ठीक है। पाँच पाँच का जब पच्चीस होगा तो पाँच पाँच का ग्रुप बनाना होगा, ठीक है। पाँच पाँच का ग्रुप बना दो तो एक दो तीन चार पाँच, यानी कि एक ग्रुप यहाँ बन गया, एक दो तीन चार पाँच, एक ग्रुप यहाँ बन गया, एक दो तीन चार पाँच, एक ग्रुप यहाँ बन गया, एक दो तीन चार पाँच, एक ग्रुप यहाँ बन गया, एक दो तीन चार पाँच, एक ग्रुप यहाँ बन गया बन गया, ठीक है। तो आप लोग बात को समझिए। देखिए अब मेरे दोस्त यहाँ पर करना होगा क्या कि सबसे पहले क्या इसको हम देखेंगे कि जितना भी ये बॉक्स बना हुआ है यानी कि ग्रुप बना है, क्या सभी के सभी ग्रुप में लेटर सेम है, उसको चेक करते हैं। देखो हाँ भैया सेम, यहाँ पे लास्ट में टी है, यहाँ भी लास्ट में टी है, यहाँ भी लास्ट में टी है, यहाँ भी लास्ट में टी है, यानी कि सभी जगह लास्ट में जब टी है मेरे दोस्त, तो यहाँ पर जब लास्ट में टी है तो यहाँ भी लास्ट में टी आएगा, बिल्कुल सही बात है। यहाँ भी लास्ट में कितना आ जाएगा तो टी आएगा। अब देखा बेटा, यहाँ जैसे टी लिखे हम लोग तो यहाँ पे पूरा का पूरा जो ग्रुप है वो फिल हो गया है। तो इसी के देख के हम सभी को भर लेंगे, यानी सबसे पहला क्या होगा तो एल, उसके बाद जी, उसके बाद सी, उसके बाद एच, उसके बाद में होगा क्या तो टी होगा। तो सबसे पहले एल होगा, उसके बाद में क्या होगा तो जी होगा, उसके बाद सी एच टी होगा, ठीक है, ये भी भर गया। इसमें है एल, उस इसमें देखेंगे एल जी सी है, तो उसके बाद इसमें क्या भरा जाएगा तो इसमें भरा जाएगा कितना एच, इसमें क्या भरा जाएगा तो एच भरा जाएगा। इसमें देखो एल है, जी है, उसके बाद सी भरा जाएगा, इसमें एल के बाद जी के बाद सी भरा जाएगा। इसमें क्या भरा जाएगा तो पहला ही मिसिंग है, तो इसमें एल भरा जाएगा, उसके बाद जी है, सी है, उसके बाद एच भरा जाएगा। अब देखो मेरे दोस्त, इसमें कौन कौन से लेटर को हमने भरा है, तो सबसे पहले भरे हैं जी, उसके बाद भरे हैं एच, उसके बाद भरे हैं सी, उसके बाद भरे हैं एल, उसके बाद भरे हैं एच, उसके बाद में भरे हैं टी, यानी कि G H C L H T, G H C L H T, option number C सही हो जाएगा इस प्रश्न का आंसर। और मेरे भाई आपको मैं बता दूं कि यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं SSC CGL का प्रश्न है, तेरह अगस्त 2021 का पूछा हुआ प्रश्न है, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि ये प्रश्न आप लोगों ने अच्छे से समझ में आ गया होगा। मेरे दोस्त आप लोग तरीका को समझिए, रटिए नहीं। चलिए शुरू करते हैं। अब चार नंबर प्रश्न को देखते हैं। चार नंबर प्रश्न कहते हैं, यदि D E L H I को सी सी I D में कुट किया जा सकता है तो आप इसको कैसे कुट करेंगे हमको बताना होता है। तो मेरे दोस्त सबसे पहले हम देखेंगे क्या यहाँ पर जो दिल्ली लिखा हुआ है इसको कैसे वो चेंज किया। देखो यहाँ पर जैसे है कि डी है, ई है, उसके बाद एल है, उसके बाद फिर से थोड़ा बारह बनाने दो, डी है, उसके बाद में है ई है, उसके बाद में एल है, उसके बाद में एच है, उसके बाद में है क्या आई है, ठीक है। यहाँ पर क्या इसको चेंज किया, चेंज किया सी है, सी है, आई है, उसके बाद डी है, उसके बाद डी है, ठीक है। यहाँ पर हमको चेंज करना है क्या, यानी कि हमसे पूछ रहा है B O M B O M B A Y, इसको चेंज करना होगा कि क्या बनाएगा। तो मेरे भाई मेरे दोस्त सबसे पहले आपको बता दूं कि इसको हमको चेक करना होता है कि डी से सी कैसे बना है। तो मेरे भाई हम देख रहे हैं डी का क्रमांक होता है चार और सी का क्रमांक होता है तीन, यानी कि चार को तीन बनाने के लिए इसमें से माइनस का वन करेंगे तभी तो जाके बनेगा। अब देखेंगे दूसरका में हम देखेंगे ई का क्रमांक होता है पाँच और सी क्या होता है कितना, तो तीन। पाँच को तीन बनाने के लिए इसमें माइनस का दो किया गया है, ठीक है। और देखेंगे आगे एल का क्रमांक होता है बारह और आई का क्रमांक होता है नौ। तो बारह से नौ बनाने के लिए हम सभी जानते हैं इसमें से माइनस का तीन करना होगा। और अगला देखेंगे एच का क्रमांक होता है आठ और डी का होता है चार, यानी कि आठ को चार बनाने के लिए इसमें क्या करना होगा, माइनस का चार करना होगा। और देखेंगे डी आई का क्रमांक होता है नौ और डी का होता है चार, यानी कि नौ को चार बनाने के लिए इसमें से माइनस का क्या करना होगा मेरे भाई, माइनस का पाँच करना होगा। तो यहाँ से हमने एक ट्रिक सीखा कि माइन पहला लेटर में माइनस एक कर दो, दूसरा का में माइनस दो, तीसरा का में माइनस तीन, चौथा का में माइनस चार, अंतिम में माइनस पाँच करना होगा। तो इसी को उसी प्रकार से हम भी चेंज कर सकते हैं। देखो कैसे, सबसे पहले मेरे भाई हम इसको चेंज कर देंगे किस प्रकार से। देखो यहाँ पर इसमें से हम माइनस का वन करेंगे, इसमें से माइनस का दो करेंगे, इसमें माइनस का हम तीन करेंगे, इसमें माइनस का हम चार करेंगे, इसमें माइनस का पाँच करेंगे, इसमें माइनस का छः करेंगे। अब देखो छः क्यों, अब कहिएगा भैया इसमें तो पाँच लेटर है, इसमें छः लेटर, कोई बात नहीं, सीक्वेंस तुमको समझ में आ गया ना कि माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच करते जाना है। देखो तो यहाँ पर बी का क्रमांक होता है दो और दो में से एक जब घटाएंगे तो क्या बनेगा, तो मेरे भाई ए बनेगा, ठीक है। और देखेंगे ओ का क्रमांक होता है पंद्रह, पंद्रह में से दो जाएगा तो क्या बचेगा मेरे भाई, तो यहाँ पर तेरह, और तेरह हुआ जो लेटर होता है वो होता है एम, और दो गो लेटर को चेंज करने से कितना बना, तो ए और एम। और हम देख रहे हैं कि ऑप्शन नंबर बी में ही दे रखा है ए और एम, तो दो गो ही लेटर को चेंज करने पर मेरा आंसर निकल के आ गया। तो मेरे भाई आगे सॉल्व करने की ज़रूरत भी नहीं है, लेकिन तुमको समझाने के लिए हम यहाँ पर सिखा देते हैं। देखो एम का क्रमांक है तेरह, तेरह में से तीन जाएगा तो दस, और दसवां जो लेटर होता है वो होता है जे। ओ बी, बी का क्रमांक होता है कितना, तो मेरे भाई बी का क्रमांक होता है यानी कि दो, दो में से जब चार को घटावेंगे तो कितना बचेगा, यानी कि दो में से चार को जब हम घटावेंगे तो कितना बचेगा, चौबीस, यानी कि जेड पर जाएगा दो घट गया, उसके बाद फिर दो घटेगा तो चौबीस, चौबीसवां लेटर कितना होता है, तो चौबीसवां लेटर जो होता है मेरे भाई वो होता है एक्स, ठीक है। ए का होता है पाँच, इसमें से हम जब पाँच को घटाएंगे तो कितना आ जाएगा मेरे भाई, हम सभी जानते हैं कि इसमें से ए में से ए में से एक घटाने के बाद आ जाएगा जेड, और चार बच गया। अब चार जेड से चलना होगा तो जेड से चार घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, बी आ जाएगा। वाई का क्रमांक होता है छः, इसमें से छः घटाएंगे तो इसमें से कितना, पच्चीस में से छः जगह उन्नीस, उन्नीस जो लेटर होता है वो एस होता है। मेरे भाई यहाँ पर दो लेटर को चेंज करते ही मेरा आंसर निकल के चला आया, तो हमको आगे सॉल्व करने की क्या जरूरत थी, क्योंकि आगे थोड़ा सा उटपटांग शब्द दिया गया था, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, हम तो समझा दिया आपको। उम्मीद करता हूँ कि ये प्रश्न आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए बढ़ते हैं पाँच नंबर प्रश्न की तरफ। पाँच नंबर प्रश्न क्या कहता है, ध्यान से देखेंगे। पाँच नंबर प्रश्न कहता है संबंधित संख्या का चयन करें, यानी कि संबंधित संख्या का चयन, जैसे कि पैंतीस का संबंध है इक्कीस से और 40 का संबंध है 24 से। उसी प्रकार इस प्रश्नवाचक चिन्ह का संबंध 36 से कैसे है और SSC CGL ऑनलाइन परीक्षा 1 दिसंबर 2022 के सेकेंड पाली में पूछा हुआ प्रश्न है। मेरे भाई बिल्कुल आपको सस्ता उपाय बताते हैं, कैसे देखेंगे हम सभी जानते हैं। यहाँ पर जो 35 लिखा हुआ है ना, देखो ध्यान से, आपको यहाँ बताते हैं कि यहाँ पर कितना लिखा है, तो 35 लिखा है, ठीक है। 35 को पच्चीस, सॉरी पैंतीस को इक्कीस कैसे बनाए आपको मैं बताता हूँ। देखो 35 का हम अपने मन से बेटा तीन बटा पाँच कर दे, अपने मन से ध्यान दीजिएगा, अपने मन से तीन बटा हम पाँच कर दे तो देखो पाँच से कट जाएगा ये पैंतीस कितना बार में, तो सात बार में, और सात तिरके कितने हो जाएगी इक्कीस। ओहो हमने अब समझ लिया, यानी कि पैंतीस का तीन बटा पाँच अपने मन से निकाला गया है, ठीक है, यानी कि अपने मन से निकालेंगे तो इक्कीस बन जाएगा। क्या ऐसा लॉजिक लग रहा है? तो तुम देखो चालीस से चौबीस कैसे बना, तुम देखो यहाँ पर हम उसको देखेंगे तो अब चालीस से चौबीस कैसे बना, इसी लॉजिक का प्रयोग किया गया है। देखो चालीस को हम भी निकालेंगे कितना, तीन बटा पाँच निकाल के चेक करते हैं क्या चौबीस बन रहा है, इसको चेक करेंगे। देखो यहाँ पर पाँच से काटेंगे चालीस को आठ बार में जाएगा और आठ तिरकी कितना हो जाएगी मेरे भाई चौबीस। बिल्कुल सही बात है, यहाँ भी तीन बटा पाँच ही किया है। तो इस प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह कुछ नहीं है तो हम अपने मन से क्या मानेंगे मेरे भाई, अपने मन से एक्स मानेंगे, ठीक है। इसका हम निकालेंगे तीन बटा पाँच, ठीक है, इसका तीन बटा पाँच निकालते ही आंसर कितना आ जाएगा, तो छत्तीस आ जाएगा। यही ना प्रश्न है। अब देखो बेटा यहाँ जैसे करब छत्तीस, यानी कि x का तीन बटा पाँच निकालते हैं छत्तीस आ गया। तो अब देखेंगे x का वैल्यू निकालने के लिए हमको करना क्या होगा, तो x बराबर यहाँ पर जो छत्तीस लिखा हुआ है, जो x के साथ गुना में तीन बटा पाँच है, बराबर के उस साइड में जाएगा तो पाँच चले जाएगा ऊपर और तीन चला आएगा नीचे। अब इसको काट पीट करेंगे हमारा आंसर आ जाएगा। तीन से इस छत्तीस को काटेंगे तो कितना हो जाएगा बारह। अब बारह पचे कुल मिलाकर x का वैल्यू कितना आ गई मेरे भाई, बारह पचे कितना हो गया तो साठ हो गया, और साठ ऑप्शन नंबर हमारा डी में ही दे रखा है। तो मेरे भाई मैं उम्मीद करता हूं कि सारे प्रश्न को आप अच्छे से समझ गए होंगे, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न यानी कि छः नंबर प्रश्न की तरफ। छः नंबर प्रश्न है, प्रश्न है काटा हुआ पेपर कैसे दिखेगा। मेरे भाई आपको समझाता हूँ, एक क्वेश्चन का लैंग्वेज मैंने थोड़ा शॉर्ट लिखा है और हम लग रहा है एरर भी है। क्वेश्चन है कि एक एक पेपर है, आपको समझाता हूँ। देखो जैसे कि एक पेपर है, ठीक है, इस पेपर को सबसे पहले आधा पर से मोड़ दिया गया तो पेपर मेरा कुल मिलाकर ऐसे बन गया, ठीक है। फिर से इसको भी ऐसे मोड़ दिया गया इस पर से, तो हमारा पेपर कुल मिलाकर ऐसे बन गया, ठीक है।
और ऐसे बना। उसके बाद यहाँ पर एक कट लगा दिया गया कैंची से, ठीक है। अब उसके बाद जब इस पेपर को हमने खोलेंगे तो कैसा फिगर बनेगा वही हमसे पूछा गया है और S S C C H S L का एक प्रश्न पूछा हुआ है बेटा, ठीक है। यानी कि आप लोग प्रश्न को समझ गए होंगे। चलिए आपको इस प्रकार के प्रश्न बनाने के लिए मैं आपको एक ट्रिक बताता हूं कि जिस जिस प्रकार से मोरा है हम भी उसी प्रकार खोलेंगे और जहां से मोरा है वहां पे हम शीशा यानी कि दर्पण लगाते चलेंगे और उससे मेरा आंसर निकलते चलेंगे। देखेंगे इससे हम पीछे की ओर जाएंगे, यहाँ से पहले जो फिगर है इस पहले से हम जाएंगे, देखो ये पहला फिगर से हम जाएंगे इस पे, तो कैसे खोला है तो मेरे भाई इसको ऐसे खोलेंगे ना, क्योंकि यहाँ पर ऐसे मोरा है तो हम खोलेंगे ऐसे, पीछे पूरे जाने की तरफ, पीछे जाएंगे तो ऐसे ही ना खोलेंगे। तो देखो यहाँ एक हम लगा देंगे अपने मन से ये मिरर, यानी कि मिरर के मतलब शीशा, ताकि इसका प्रतिबिंब बन सके, हम आसानी से निकाल सकते हैं। यहाँ पर देख रहे हैं सर्किल है तो सर्किल का कहाँ पे चला आएगा, यहाँ पर चला आएगा, ठीक है। उसके बाद मेरे दोस्त इसको फोल्ड किया था ऐसे, यानी कि ऐसे फोल्ड किया था, तो हम इसको खोलेंगे ऐसे, ठीक है। तो अब देखिए इसको जब अब हमने खोला तो कैसे दिखेगा वो ध्यान से देखेंगे। अब इसको हम इस पर लगा देंगे एक क्या, तो इस पर लगा देंगे हम एक मिरर। तो अब देखेंगे मेरे भाई एक जो इस यहाँ पर जो सर्किल है इसमें से एक दिखेगा यहाँ पर और ये वाला सर्किल यहाँ पर, इसका इमेज ही दिखेगा। तो इस प्रश्न का जो आंसर आएगा कुल मिलाकर कैसे आएगा जानते हैं, एक बनेगा यहाँ पर, एक बनेगा यहाँ पर, एक बनेगा यहाँ पर और एक बनेगा यहाँ पर। ऐसा कौन सा ऑप्शन में दे रखा है, तो ऐसा ऑप्शन नंबर ए में ही दे रखा है, ठीक है मेरे भाई। ऑप्शन ए सही हो जाएगा इस प्रश्न का, डी सही नहीं होगा। क्यों? क्योंकि जो सर्किल है इसमें डी कॉर्नर पर यानी कि कोना में बना हुआ है, कोना पे नहीं बनेगा, बीच सेंटर में बन रहा है इस त्रिभुज की साइड, त्रिभुज वाले बॉक्स में, ठीक है। तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सही, ठीक है। चलिए अब हम बढ़ते हैं सात नंबर प्रश्न की तरफ। सात नंबर प्रश्न का नीचे दिए गए प्रश्न में विषम को छांटना है, नीचे दिए गए प्रश्न में विषम को चुनिए। चलिए देखते हैं पहल का जो ऑप्शन है वो क्या है, हाथी है। दूसरा का जो बी नंबर ऑप्शन है वो क्या है, जिराफ है। ऑप्शन सी क्या है, तो गाय है। ऑप्शन डी क्या है, मुर्गी है। और S S C C H S L tier first बीस जनवरी 2017 थर्ड पाली में प्रश्न पूछा हुआ है। तो मेरे भाई इसको करते कैसे हैं, हम सभी कोई जानते हैं कि हाथी, जिराफ और गाय एक वर्ग के पशु या जानवर है। कैसे? ये तीनों का तीनों बारह है, जानवर है, जबकि यहाँ पर हम देख रहे हैं ये तीनों एक वर्ग में आ जाएगा, जबकि मुर्गी जो है पक्षी वर्ग की एक छोटी सी जीव है, इसीलिए इस प्रश्न का आंसर हो जाए क्या, तो मुर्गी, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। ठीक है, तो आप तरीका को समझिए, रटिए न प्रश्न को, ठीक ठीक है। चलिए लेकर चलते हैं हम आठ नंबर पर, आठ नंबर प्रश्न, नीचे दिए गए प्रश्न में लुप्त संख्या ज्ञात करना है। ओहो, यहाँ पे लुप्त संख्या ज्ञात करना है। जैसे कि यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह कौन से सिंबल का यूज करेंगे, क्या आएगा हमसे पूछा जा रहा है। देखो सात से हम चेक करेंगे कि उनचास कैसे बना है, या फिर इसको तुम किसी भी तरह चेक करो। जैसे हम सात से देख रहे हैं उनचास जो है वो सात का स्क्वायर है, कैसे है इसको देखेंगे। यहाँ पर जो सात है ना, इसका स्क्वायर कितना होता है, तो मेरे भाई सात का स्क्वायर होता है उनचास। ओहो, एक बात आपको मैं बताता हूँ, देखो ध्यान से मेरे भाई, यहाँ पर देखेंगे जो सात है ना उसका स्क्वायर कितना होता है, तो उनचास होता है। अब कहिएगा स्क्वायर कहाँ से, तो मेरे भाई आप लोग प्रश्न में ही देखें, यहाँ पर सात है, यहाँ पे जो दो है इसको सात के पावर में रख देंगे तो उनचास आ जाएगा। बिल्कुल सही बात है, यानी कि सात और जो बीच में लिखा है उसको पावर में रख देंगे तो लास्ट वाला नंबर आ जाता है। ठीक है, जब ऐसा बात है तो नीचे भी अप्लाई हो जाएगा बिल्कुल। यहाँ पर आठ है, यहाँ पर तीन है, तो यहाँ पर जो आठ है ना, आठ और उसके पावर कितनी है, हो जाएगा तीन। तीन कहाँ से, तो बीच से, तो आठ का पावर तीन कितना होता है मेरे बाबू, तो पाँच सौ बारह होता है। ओहो, और यहाँ पर हम देख रहे हैं, यहाँ पर है प्रश्नवाचक चिन्ह, तो इसके जगह पर हमने माना एक्स है। ठीक है, तो मेरे भाई जब हमने सात के पावर को दो रखा तो उनचास आया, और आठ के पावर को तीन रखा तो पाँच सौ बारह आया। तो उसी प्रकार मेरे भाई हम भी क्या करेंगे कि ग्यारह के जो पावर है ना, ग्यारह के पावर एक्स को रख देंगे तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा तेरह सौ इकतीस आ जाएगा। ठीक है, और तेरह सौ इकतीस हम सभी जानते हैं या नहीं जानते हैं तो आप लोग जान लीजिए कि ग्यारह का क्यूब होता है, कैसे हम आपको निकाल के बताते हैं। तेरह सौ जो इकतीस है इसको ग्यारह से जब हम भागा देंगे तो कितना, ग्यारह एकम ग्यारह, ये हो जाएगा तेईस, ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह एकम ग्यारह। ठीक है, फिर से इसको ग्यारह से जब हम भाग देंगे तो ये ग्यारह होगा। अब देखो यानी कि ग्यारह गुना ग्यारह गुना ग्यारह, यानी ग्यारह गुना ग्यारह गुना ग्यारह, ग्यारह का क्यूब ही ना होता है रे बाबू, बिल्कुल सही बात है। अब देखेंगे बेटा यहाँ पर ग्यारह का जो एक्स है बारह पावर में, ग्यारह के पावर एक्स, और इस इसको हम ग्यारह के पावर तीन लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि ग्यारह का क्यूब ही ना होता है। तो देखो तेरह सौ इकतीस को हम ग्यारह के पावर तीन लिख सकते हैं क्यूब के रूप में। यहाँ से एक चीज़ मेरा निकल के आता है मेरे भाई, जब किसी भी संख्या के बेस समान हो, यानी किसी भी संख्या का जब बेस समान हो तो पावर भी आपस में बराबर होती है, यानी कि नीचे भी ग्यारह नीचे भी ग्यारह, इसका मतलब बेस समान है तो इस एक्स यानी कि पावर जो है एक्स, और इसका पावर तीन, ये भी आपस में बराबर होंगे, यानी कि x के बराबर में क्या आ जाएगा तीन, तो यानी कि इस x के जगह पर क्या भरा जाएगा तो तीन, यानी कि ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा इस प्रश्न का। तो मैं उम्मीद करता हूं कि सारे प्रश्न को आप अच्छे से समझ गए होंगे। आप बिल्कुल तरीका समझिए, ठीक है, और सरल भाषा में आपको मैंने समझाया। देखो यहाँ पर सीधे साफ साफ लिखा हुआ है, नीचे दी गई इस प्रश्न में लुप्त संख्या ज्ञात करना है। चलिए बढ़ते हैं नौ नंबर प्रश्न की तरफ। नौ नंबर प्रश्न क्या आता है, ध्यान से पढ़ेंगे। कहता है दिए गए शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके कौन सा शब्द नहीं बनाया जा सकता, यानी कि जो शब्द दिया गया है यहाँ पर, यहाँ पर जो शब्द दिया गया है इस शब्द का प्रयोग करके इन चारों ऑप्शन में से कौन सा शब्द नहीं बनाया जा सकता हमसे पूछा गया। और एसएससी स्नातक स्तरीय टीयर फर्स्ट इकतीस अगस्त 2016 में पूछा गया है और एसएससी स्नातक स्तरीय टीयर फर्स्ट सात सितंबर 2016 के थर्ड पाली में ये भी पूछा गया। देखो तब मेरे भाई मेरे बंधु, हम यहाँ पर देखेंगे, सबसे पहले देखेंगे कि यहाँ पर क्या इसमें से किसको बनाया जा सकता है किसको नहीं बनाया जा सकता। देखेंगे यहाँ पर दो देखते हैं, इसमें लेटर को देखते हैं कैसे एक एक करके हम गिनते हैं। यहाँ पर पहला लेटर डी है, ठीक है। अब हम इसमें देखेंगे डी है कि नहीं। यहाँ पर हम देख रहे हैं मेरे भाई, इस वाले शब्द में क्या इसमें कहीं डी लिखा हुआ है? बिल्कुल सही बात है, इसमें कहीं डी लिखा हुआ नहीं है, यानी कि इस प्रश्न में, यानी कि इस शब्द में डी कहीं लिखा नहीं है, लेकिन ऑप्शन में डी लिखा है, इसीलिए इसी ऑप्शन को हम नहीं बना सकते हैं। यानी कि इसमें डी, इसमें डी नहीं है, इसमें डी है, इसीलिए इस ऑप्शन को नहीं बना सकते हैं। क्या ऑप्शन बी बना सकते हैं? इसको चेक करते हैं। जैसे कि देखो इस वाले प्रश्न में सबसे पहले एस है, तो क्या इसमें एस है? बिल्कुल सही बात है, यहाँ पर एस है। उसके बाद टी है, बिल्कुल टी है। उसके बाद ए है, बिल्कुल ए है। उसके बाद एन है, बिल्कुल एन है। उसके बाद सी है, बिल्कुल सी है। उसके बाद ई है, बिल्कुल ई है। इसको तो बनाया जा सकता है। चलिए अब हम ऑप्शन सी को चेक करते हैं। जैसे म्यूजिक लिखा हुआ है, एम है, एम बिल्कुल है, आई है, आई बिल्कुल है, एस है, एस इसमें बिल्कुल है। उसके बाद आई है, आई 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 बिल्कुल है, यहाँ पर आई क्या, उसके बाद सी है, बिल्कुल सी है, ये भी बनाया जा सकता है। चलिए अब हम बढ़ते हैं डी नंबर प्रश्न की तरफ। डी नंबर प्रश्न कहता है सर्कस, सर्कस, उसके में सी है, बिल्कुल सी है। उसके बाद आई है, बिल्कुल आई है। उसके बाद आर है, बिल्कुल आर है। उसके बाद यू है, बिल्कुल यू है, सॉरी आर के बाद सी है, बिल्कुल यहाँ पर सी है। उसके बाद यू है, बिल्कुल यू है। उसके बाद एस है, बिल्कुल एस है। यानी कि सभी का सभी लेटर ए बनाया जा सकता है, जबकि ऑप्शन डी में यहाँ, सॉरी ऑप्शन ए में यहाँ पर डी जो लिखा हुआ है ए इस शब्द में नहीं है, इसीलिए ऑप्शन ए को हम नहीं बना सकते हैं। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये प्रश्न आप लोग समझ गए होंगे। चलिए बढ़ते हैं दस नंबर प्रश्न की तरफ।
दस नंबर प्रश्न कहता है नीचे दिए गए प्रश्न का सही वेन आरेख बताइए, ठीक है। यानी कि सबसे पहले क्या है, हवेल और चमगादड़। चमगादड़ जो होती है ये एक तरह की पक्षी ही होती है जो रात में उड़ती है, और हवेल क्या है, तो हवेल एक मछली है, ठीक है। तो मेरे दोस्त चमगादड़ और हवेल के बीच क्या कोई रिलेशन है? बिल्कुल नहीं है, क्योंकि हवेल मछली जो है एक अलग सी वर्ग में आता है, यानी कि ये हो गया हवेल मछली और ये हो गया चमगादड़, यानी कि इन दोनों के बीच कोई रिलेशन नहीं है। लेकिन ये क्या है, स्तनपाई। स्तनपाई का मतलब है कि अपने बच्चों का दूध पिलाना, यानी कि अपने बच्चे पैदा करके दूध पिला। देखो यहाँ पर हवेल मछली है वो भी अपने बच्चे का दूध पिलाती है, जबकि चमगादड़ चिड़िया भी है वो भी दूध पिलाती है, यानी कि दोनों का दोनों स्तनपाई है, तो एक दोनों स्तनपाई के भीतर आ जाएंगे। यानी कि देखो ये हो गया हमारा हवेल मछली, यानी कि ये कितना हो गया वेहेल, यानी कि हवेल मछली हो गया ये, ठीक है। और देखेंगे मेरे भाई ई क्या हो गया, तो ई हो गया चमगादड़, यानी कि चमगादड़ हो गया, ई चमगादड़ हो गया। और देखेंगे ई बारह वाला क्या हो गया, तो बारह वाला हो गया मेरे भाई क्या, तो स्तनपाई, स्तनपाई हो गया ये। अब देखेंगे मेरे भाई इसका मतलब इसको हम समझाते हैं कैसे। हम सभी जानते हैं कि देखो यहाँ पर जो ये छोटा सा यहाँ पर जो सर्किल है ये हो गया हवेल मछली और ये हो गया चमगादड़ चिड़िया, यानी कि हवेल मछली और चमगादड़ चिड़िया के बीच कोई रिलेशन नहीं होगा, तो इसका वेन डायग्राम ये बनेगा। और इन दोनों जो है स्तनपाई, यानी कि अपने बच्चे का दूध पिलाती है पैदा करके, तो एक स्तनपाई का इस स्तनपाई का एक अलग जो बनेगा फिगर इन दोनों के बीच है, क्योंकि दोनों का दोनों क्या है, बच्चे पैदा करके दूध पिलाती है, दोनों स्तनपाई है, तो इसीलिए इस तरह के वेन डायग्राम बनेगा और इस तरह का वेन डायग्राम हमारा ऑप्शन ए सही हो जाएगा, ठीक है। यानी कि मैं तरीका आपको समझाता हूँ, आप लोग प्रश्न को रटिए नहीं, तरीका समझते चलिए। चलिए ये मेरे दोस्त आप लोगों को मैं बता दूं कि जब भी इस प्रकार के प्रश्न आएगा आप इसी तरह Solve करेंगे। चलिए मेरे दोस्त अगर आप लोगों को वीडियो समझ में आता है, वीडियो में जो भी प्रश्न है इंटरेस्ट आता है बनाने में, तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को ऑन कर लीजिए, जिससे हर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। और मेरे दोस्त आप लोग वीडियो को शेयर कीजिए प्लीज़। मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।